सो गाइज हम हो गए हैं रेडी, अब निकल रहे हैं हम मनकोट की तरफ। परसों गए थे, वीडियो बनाई थी, लेकिन मुझे उतनी आवाज़ साफ नहीं लगी, तो आज हमने सोचा कि एक ब्लॉग हो जाता है वहीं अपने मालाकोट। तो हमने सोचा आज घूम के आते हैं कि खाना बनाने वाला कोई नहीं है घर में, बुआ और हम दोनों ही सब आलसी हैं।
इतना निकम्मा मत बनना, ठीक है?
हाँ,
खाना मैं बना देती, लेकिन हमारा मेन है कि बुआ को घुमा के आएंगे।
बुआ के घुमा गए और ब्लॉग भी बन जाएगा। और देखिए बाहर अच्छी खासी धूप है, लेकिन मौसम इतना अच्छा, आप देखिए देख सकते हैं कितना बढ़िया मौसम है बिल्कुल। मतलब आज गर्मी है ही नहीं धूप में, इतनी प्यारी हवा चल रही है। तो इसी बहाने हम घूम के आते हैं और कुछ खा के भी आ जाएंगे बाहर।
कुछ नहीं, जो वहाँ का फेमस है।
हाँ तो गाइस ये है मेरी फरारी, ये तो आपने देखी होगी वैसे भी, हमारी 1997 वाली फरारी है। आज भी बहुत दमदार चलती है गाड़ी, सब कुछ मैनुअल है और अंदर बहुत गर्म हो रखा है। चलिए चलते हैं।
स्पेशली जा रहे हैं भटके टुपके खाने के लिए, तो बुआ को भी भटके टुपके खिला के आएंगे और देखते हैं, बताएगी बुआ की बहुत फेमस है, बहुत फेमस है बोलता है। तो देखते हैं बुआ से हम बोलेंगे कि भटके टुपके तो हमारी ही मतलब पुरानी जो डिश है, हमारे पूर्वजों की डिश है, भटके टुपके हमें से आया है। तो पिथौरागढ़ में हमारी बहुत सारे, हमने इंस्टा वगैरह में हमारी फोटोज वगैरह आप देखेंगे, 0 पॉइंट और बहुत प्यारी प्यारी जगह हम घूमे थे तब।
एक बार और जाएंगे कुमू को लेंगे।
हाँ, एक बार कुमू को लेके हम जरूर जाएंगे। कुछ बोलना है वहाँ के बारे में?
नहीं नहीं, खलिया टॉप में तो बहुत मज़ा आया था मुझे वैसे भी, बहुत ज़्यादा।
और मुझे बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया था, मतलब सीनिक व्यू अलग सीन होता है, लेकिन मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई थी वहाँ, क्योंकि उसमें थोड़ा हाइट में है खलिया टॉप, बहुत जिनको भी ऑक्सीजन या इसकी चीज़ की प्रॉब्लम रहती है तो वो अपनी फुल प्रिपरेशन के साथ जाए। मैं नहीं जाने की बात नहीं कर रही हूँ, आप जाए ज़रूर और घूमिए देखें, लेकिन फुल प्रिपरेशन के।
लेकिन अभी तक की सबसे अच्छी ट्रिप थी हमारी वो।
हाँ, और हमने ऐसे बाइक से हमने वो ट्रिप किया था, यही इसी वे से हम गए थे, इसी रास्ते से गए हुए थे। फिर
जैसे हम हिमाचल भी गए ना, तो हिमाचल में मतलब जैसे हिमाचल कहते हैं बहुत सुंदर है, ऐसा कुछ नहीं है। हिमाचल भी बिल्कुल uttarakhand है, uttarakhand में भी इतनी बहुत सारी ऐसी मतलब जगह है जहां आप घूम सकते हो और जो मेरे ख्याल से हिमाचल से ज़्यादा सुंदर हो सकती है। मैं मतलब क्योंकि मैं तो uttarakhand से हूँ, जैसे मैं वहाँ गया मुंशियारी, तो मुझे मुंशियारी ये खलिया टॉप गए तो वो तो बहुत प्यारी जगह, मतलब सबसे अच्छी ट्रिप रही थी। हम हिमाचल भी गए हैं बहुत जगह घूमने, बीर बिलिंग गए, तो सबका अपना एक, वैसे भी सबका एक अपनी इंपॉर्टेंस होती है हर प्लेस की। तो आपको uttarakhand भी बिल्कुल आपको हिमाचल तक की तरह लगेगा। बस हिमाचल में यह है कि आपको हिमाचल को के बारे में लोग ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी वो मतलब uttarakhand से मेरे ख्याल से 5 साल आगे है, डेवलपमेंट है उसमें, बस ये है।
तो अब आदि को मैं बोलूँगी कि ड्राइविंग पे ध्यान दे, तो मैं ये बता देती हूँ कि मेन क्या रहता है कि अगर आप खलिया टॉप जाए, 0 पॉइंट बहुत अच्छा है, 360 डिग्री से आपको पूरा सर्कल में पूरा आप बादलों से भी ऊपर, मतलब आपको ऐसा लगेगा कि आप बादलों से ऊपर चले गए और नीचे मतलब पूरा कोहरा दिखाई देगा। बहुत अच्छी जगह है, 0 पॉइंट खलिया टॉप जाएंगे तो। लेकिन मैं यही बोलूँगी जिनको सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम है या फिर ऑक्सीजन की कमी की वजह से कोई प्रॉब्लम हो जाती है, या जिनको चढ़ाई चढ़ने में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो वो लोग अपनी फुल प्रिपरेशन के साथ जाए, जैसे गर्म पानी लेके जाए अपने साथ में, क्योंकि जब भी हम बर्फ़ वाले बर्फीले एरिया में जाते हैं ना, गर्म पानी की बहुत ज़रूरत पड़ती है। हम मतलब होता है ऑक्सीजन की कमी की वजह से, तो अपने अगर मेडिसिन वगैरह लेते तो मेडिसिन लेके जाएँ और प्रॉपर अपना वार्म अप होके जाए, मतलब कि अपना पूरा जैकेट वगैरह अच्छे से, ये नहीं कि ऐसे ही। और आइस में जाना है तो आइस शूज़ आपके पास प्रॉपर होने चाहिए। तो मैं आपको इसलिए ये बता रही हूँ, पिछले जब हम गए थे वहाँ पिथौरागढ़, हम कम से कम 15 से 20 दिन वहाँ पे स्टे किए हैं। हम सिर्फ पिथौरागढ़ में, हम पिथौरागढ़ भी घूमे, ठीक है। पिथौरागढ़ से फिर हम चंपावत लोहा घाट घूमते हुए फिर हम गए थे मुंशियारी। मुंशियारी सबसे ऊंचाई पे, हाइट पे है और बहुत ही रोड उसकी बहुत ही नैरो है, मतलब आप जाते हो तो आपकी ड्राइविंग वगैरह सब कुछ आप प्रॉपर, आपको अच्छे से पहाड़ों में अगर ड्राइविंग करनी आती है तभी आप जाए, नहीं तो अपने साथ कोई मतलब जो एक्सपीरियंस बंदा हो लोकल का, उसी को लेके जाए। और मुंशियारी में क्या एक चीज़ और भी है, मुंशियारी में आपको मतलब खाना वाना अच्छा मिल जाता है। तो मुंशियारी में आपको लोकल चीज़ें, लोकल खाना सब कुछ मिल जाएगा। उसके बाद मुंशियारी घूमते हुए, मुंशियारी में हमने मेन खलिया टॉप मुझको बहुत प्यारा लगा था, और साथ ही वहाँ नंदा देवी टेम्पल भी हम गए थे। इंस्टाग्राम वगैरह में हमने प्रॉपर अपनी फ़ोटोज़ वगैरह डाली है। मेरा एक Facebook पेज है नोमैड गर्ल करके, तो नोमैड गर्ल नोनू करके, तो उसमें भी मैंने अपनी सारी फ़ोटोज़ शेयर की हैं। ब्लॉग तब बनाते नहीं थे, लेकिन मैं या आदि भी कह रहा है कि इसका भी मतलब हम दोनों सोचते हैं कि हम दोबारा जाएंगे पूरा पिथौरागढ़, दोबारा से घूमेंगे।
पूरा uttarakhand घूमेंगे पिथौरागढ़।
हाँ, हम पूरा uttarakhand घूमेंगे। हम वैसे जो वीडियोस बनाते हैं मतलब अपने हॉबीज़, हमारी हॉबी है घूमना फिरना, तो उसके मेमोरी के लिए हम ये वीडियोस बनाते हैं। तो अगर ऐसी मतलब अगर अच्छा फीडबैक आते रहे तो हम और भी वीडियोस बनाएंगे, क्योंकि घूमना तो है ही हमको, uttarakhand पूरा घूमेंगे ही। uttarakhand जितना हम घूमेंगे, हम आप लोगों को अच्छी से अच्छी मतलब वहाँ किसी भी चीज़ की आपको जानकारी देंगे कि कौन सी जगह पे क्या चीज़ अच्छी है, कहाँ पे रुकना अच्छा है, कैसे क्या वहाँ पे क्या प्राइसेस रहते हैं स्टे करने का, सब कुछ हम आपको बताएंगे। अभी हमारा थोड़ा सा टाइम शेड्यूल थोड़ा सा बिजी है, बहुत मतलब बहुत सारे चीज़ है, अच्छे से कुछ भी सेटअप नहीं है। कुमू थोड़े से बड़ी हो जाएगी तो हम घूमेंगे ज़रूर, और पिथौरागढ़ आपको ज़रूर दिखाएंगे, खलिया टॉप, मुंशियारी वगैरह, जो भी हिमाचल और ऐसे हिल एरिया नैनीताल वगैरह घूमते हैं ना, तो उन लोगों को शायद बहुत ही कम लोगों को पता होगा कि ऐसी भी जगह है जहाँ घूमने के लिए बहुत अच्छी अच्छी जगह है। तो हम प्रॉपर जो ब्लॉग बनाएंगे अच्छे से दिखाएंगे, बहुत जल्दी आएंगे हम पिथौरागढ़ भी। फिलहाल हम बात करते हैं जहाँ हमारा अभी हमको जाना है, अपने जिस destination पे हम जा रहे हैं। <coughs> तो पीछे बुआ को भी नींद आ रही है शायद, और कुमू अभी भी सोया हुआ है।
आपने देखा होगा पूरा, मैं पूरा व्यू दिखाते हुए जा रही हूँ आपको, जितना भी मतलब आप व्यू यहाँ पे अपने मतलब घर में बैठे बैठे अपने आंखों में आप मतलब इस ग्रीनरी का मज़े लेते हुए अपनी आंखों को ठंडक दे सकते हैं। मैं कहती हूँ कि घूमना हर बंदे को घूमना चाहिए। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि घूमना मतलब फालतू होता है, ये होता है, ऐसा कुछ नहीं है। घूमने से बहुत सारी चीज़ें बेनिफिट है, बहुत सारे बेनिफिट है। मतलब आपका माइंड बहुत मतलब उस टाइम पे आपका माइंड जो रहता है बहुत पीस में रहता है, तो आप अपने माइंड का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल उस टाइम पे कर सकते हैं। घर में क्या होता है कि बहुत सारे लोग होते हैं तो हम अपने किसी भी चीज़ के लिए सोच नहीं पाते हैं। आपको अपने लिए सोचने का टाइम मिलता है और आपके बॉडी को रिफ्रेशमेंट मिलती है, बहुत सारी चीज़ें होते हैं, हेल्थ के उससे अच्छा होता है। जगह जगह जाने से, जगह जगह लोगों से मिलने से बहुत सारी नॉलेज भी आता है, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है।
सो गाइज़ अब हम आ गए हैं जायका रेस्टोरेंट। यहीं पे हम खाएंगे भटके डुबके और भात। <laughs> कुम्मू हो गई है, कुम्मू उठ गई है जस्ट, वो भी बिल्कुल सही टाइम पे उठती है, जैसे पहुंचने वाले थे वो भी उठ गई, बीच में उसने अपनी नींद पूरी कर ली। तो उन्होंने आपको सीनिक व्यू दिखाएंगे। I believe आप बहुत खुश होंगे इस व्यू से, because मुझे तो बहुत सुंदर लगता है ये पहाड़ों का व्यू। चलिए अब हम चलते हैं खाने के लिए, तो आपको हम दिखाते रहेंगे। इसका रुमाल था, रुमाल अपना रुमाल। तो गाइज़ हमारा हो गया भोजन, पेट पूजा कर ली सबने। हुआ कैसा लगा आपको?
ठीक लगा।
ठीक लगा, बढ़िया लगा।
ठीक, बढ़िया।
और यहाँ देखो कुम्मू ने भी थोड़े से चटकारे लिए और ये बहुत खुश थी उस समय, इसने प्लेट छीनने की कोशिश की थी कि मुझे भी खिलाओ मुझे भी खिलाओ, लेकिन भटके डुबके थोड़े ठंडे होते हैं बच्चों के लिए, इसलिए इनको नहीं खिलाए जाते हैं। ये यहाँ से व्यू दिखाता हूँ आपको, देखिए नीचे बिल्कुल डाउन पे आपका मतलब वो सामने स्कूल दिख रहा है, मेरे ख्याल से स्कूल है वो, ये स्कूल है कहीं पहाड़ों में, वैसे भी इतने दूर दूर स्कूल होता है। और उधर गांव भी है। इधर ये ऊपर को चले गई कांडा की रोड, और हम इस रोड से आए हुए हैं, इधर पीछे से आ रखे हैं, जो कि नीचे जाके रोड मिल जाती कहीं पे, यहाँ से दिख नहीं रही है। चलिए हम आगे आपको दिखाते रहेंगे।
सो गाइस हम ऊपर को घूमने के लिए आ गए हैं, तो ये देखिए कितना प्यारा व्यू आ रहा है। और वेदर जैसे जैसे शाम होते जा रही है बहुत ही प्यारा। अब मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ से व्यू। ये नया ही कुछ जैसे कुछ दरवाजा ऐसे खुल गया है, एक नया ही व्यू देखने को मिल गया है। बहुत ही प्यारा व्यू आ रहा है। देखिए पीछे कुमू क्या कर रहा है, कुमू क्या कर रहा है?
के
अरे कुमू, तुम मुंह क्यों छुपा रहा है, मुंह क्यों छुपा रहा है बाबू?
वो देखो देव देख मुंह मत छुपाया मत करना।
और कुमू आजकल बहुत शैतान हो गया, बहुत ज़्यादा।
क्या कर रहे हो दीदी बुआ?
कुमू को एक जना पकड़ नहीं पा रहा है, मतलब इसको ऐसे उछल रही है, बहुत ज़्यादा उछल रही है, उछल कूद कर रही है। इस लाइन में भी आपको टूरिस्ट की कमी नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ से ज़्यादातर जो जाते हैं यहाँ पिंडारी के लिए जाती है ना,
नहीं, पिंडारी तो उधर है शायद।
नहीं वो क्या बोलते हैं इधर को यार, वो चकोड़ी चौकड़ी चकोड़ी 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 बोलते पता।
तो चकोरी सनसेट बढ़िया होता है।
हाँ, और वहाँ का इवनिंग एंड मॉर्निंग इवनिंग का जो व्यू रहता है सनराइज़ का और सनसेट का, सनसेट का व्यू शायद वहाँ का फेमस है चकोड़ी में। और चकोड़ी में भी बहुत टूरिस्ट आता है। ये एरिया बहुत ठंडा वाला है, तो यहाँ बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आपको मिलेगा। आपने देखा ही होगा जहाँ पर हम रुके थे जायका रेस्टोरेंट पुराना ढाबा, वहीं पे बहुत सारे ढाबे बने हुए हैं। अभी एक ऊपर को एक ढाबा मुझे पहचान में आया है। बहुत पहले मैंने अपने जीजा जी के साथ में आई हुई थी, तो वहाँ पे उन्होंने मच्छी भात खाया था। मुझे पहले ध्यान नहीं रहा, नहीं तो मैं वही खा लेती, क्योंकि भटके ज्वाला जो है वो तो घर में भी खा ही लेते हैं। मछली पहले से जब पापा थे तो मछली खा लेते थे, लेकिन मछली कब से खाया नहीं है, तो वो खा लेते। बहुत सारे ढाबे बने हैं घूमने के लिए, तो बहुत ही अच्छा है इधर को। अगर जैसे कोई सोचता है यार कि bageshwar में तो कुछ है नहीं घूमने के लिए, ऐसा कुछ नहीं है bageshwar में।
कांडा मुश्किल से 8 किलोमीटर है।
और यहाँ से कांडा 8 किलोमीटर दिखा रहा है। तो bageshwar में भी बहुत अच्छी अच्छी जगह है, जैसे बागनाथ दर्शन कर लो आप, नीलेश्वर दर्शन करो, चंडिका, और ऊपर को आप बैजनाथ चले जाओ गरुड़ में, वहाँ कोट भ्रामरी चले जाओ माता के मंदिर। और उसके बाद अगर आप वहाँ स्टे कर रहे हैं नीचे bageshwar में, तो आप दिन भर में यहाँ ये पूरा एरिया घूम सकते हैं कांडा वाला। और यहाँ पे जंगल में कहीं भी बैठ के आप आराम से पिकनिक मना सकते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि यहाँ को कोई मतलब शेर वेर या किसी जंगली जानवर का डर है, इतना डर नहीं है, क्योंकि क्राउडेड एरिया है, हमेशा क्राउड रहता है, तो इतना डर नहीं है। हाँ ये रहता है कि आप बारिश के टाइम पे या जब मौसम थोड़ा सा ख़राब हो, अभी आपने सुना होगा अल्मोड़ा नैनीताल में जो अभी तूफान आया था उससे काफ़ी नुकसान हुआ है, तो ऐसे मौसम में आप थोड़े से केयरफुल रहे। बाकी आप ऐसे जंगलों में बैठ के फैमिली के साथ आके आप पिकनिक मना सकते हैं कुछ भी।
कहाँ चला तू?
और बुआ अभी से पूछने लगी है कि कहाँ तक जाओगे तुम, क्या कहते हैं उसे टेंशन हो रही है शायद। हम जाएंगे जहाँ तक
यहाँ ड्राइविंग का ही बहुत अलग मज़ा है। पतली सी रोड जरूर है, लेकिन आप आराम आराम से अगर आप सेफ ड्राइविंग करते हो तो बहुत अच्छी रोड है। यहाँ से हम वैसे भी पिथौरागढ़ भी इसी रूट से गए थे हम, तो हमें बहुत याद आता है जब बाइक से गए थे। लेकिन जो मज़ा तो बाइक में ही आता है, नहीं आता है मज़ा तो बाइक में आता है, कार में भी मज़ा है। अब कार तो मजबूरी है क्योंकि कुम्मू हो गई है, तो एक साल बाद जब वो बड़ी हो जाएगी एक साल में, तो हमको तब भी हमें कार तो लेनी पड़ेगी। ये तो पिताजी की वो है, क्या कहते हैं, फरारी, तो पिताजी की फरारी पिताजी को देनी पड़ेगी, फिर हमें कार लेनी पड़ेगी घूमने के लिए। और घूमना तो हमें पूरा ऑल इंडिया है, एटलीस्ट अभी तो हमारा सपना है कि पूरा uttarakhand घूमे, उसके बाद पूरा इंडिया, फिर धीरे धीरे देखो अगर भगवान ने चाहा और सब कुछ बढ़िया रहा तो हम आप लोगों ने भी चाहा तो हम बाहर भी कोशिश करेंगे कि इंडिया से बाहर भी घूमने के, वर्ल्ड टूर पे भी जाने की कोशिश करेंगे।
आप लोगों ने भी चाहा तो <laughs> आप लोगों का सपोर्ट रहा तो वर्ल्ड टूर करेंगे हम, वर्ल्ड टूर तो करेंगे ही करेंगे।
हाँ, और कुम्मू को तो कुम्मू मतलब 5 साल होने से पहले पहले उसको हम बहुत जगह घुमा देंगे, क्योंकि अभी तो 1 साल की जब होगी तो उसके बाद 4 साल बचे होंगे, 3-4 साल बाद ही उसे स्कूलिंग स्टार्ट होती है बच्चों की, तो 3-4 साल तक हम खूब घूम लेंगे मस्त करके।
लेकिन मैं उसके एजुकेशन को भी एक बोझ नहीं बनाऊंगी कि यार एजुकेशन है तो कहीं नहीं जा रहे, ये नहीं जा रहे। उसके एजुकेशन को बहुत हेल्दी वे में बनाएंगे। हेल्दी मतलब जो भी रहेगा उसके एजुकेशन में पूरा उसकी पूरी एजुकेशन देंगे। लेकिन ऐसा नहीं कि यार एक स्कूल में वो करके एजुकेशन होती है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि स्कूल एक गलत वो है, स्कूल में जाके बच्चा अच्छी अच्छी चीज़ें सीखता है, लेकिन कभी जैसे कुछ बाई चांस ऐसा सीन रहा तो हम उसको मतलब देखेंगे किस हिसाब से हम मैनेज करें। अब तो ऑनलाइन इतनी क्लासेस होने लगी है तो
हाँ, कोरोना के बाद तो ऑनलाइन क्लासेस बहुत सारी हो गई है, तो अगर बच्चों को हम घर में प्रॉपर गाइडेंस दें तो, क्योंकि मेरे ख्याल से तो वैसे जनरली होता है ना आज के टाइम पे जो स्कूलिंग है उस हिसाब से 60 से 70% जो होता है वो पेरेंट्स के हाथ में होता है कि बच्चों को कैसे आप गाइड करते हैं, कैसे आप पढ़ाते हैं। अगर पेरेंट्स एजुकेटेड हैं तो बच्चों को बहुत अच्छी शिक्षा दे सकते हैं, संस्कार दे सकते हैं, वही इंपॉर्टेंट है। बाकी मार्क्स तो बच्चे ले ही आएंगे अगर बच्चा को थोड़ा पढ़ाओ और थोड़ा तेज हो तो। पहले का समय अलग था यार।
आदि के अकॉर्डिंग ये रहता है कि मतलब कि जो अभी उसने बताया, और मेरे अकॉर्डिंग ये है कि सिर्फ बुकीज नॉलेज ही काफ़ी नहीं होता है, हमें बच्चे का जो होता है मतलब ऑल ओवर जो डेवलपमेंट है उस पर ध्यान देना चाहिए। बस मतलब किताबी नॉलेज बिल्कुल रट्टा मार बना दिया बिल्कुल और परसेंटेज आ गई, ये ऐसा नहीं, परसेंटेज से कोई वैल्यू नहीं करता है, कोई मैटर नहीं करता मेरे हिसाब से। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बहुत क्रिएटिव होते हैं बहुत ज़्यादा, और मतलब उतने अच्छे वो स्कोर नहीं कर पाते हैं। तो स्कोर से नहीं, मतलब कोई भी बच्चा है उसका मानसिक, फिजिकल और सामाजिक विकास, तार्किक विकास सब कुछ उसका होना चाहिए। बौद्धिक विकास सबसे इम्पोर्टेंट है। बौद्धिक विकास में आता है कि मतलब बच्चे का आपने क्या कहते हैं, बच्चे को अच्छे संस्कार हो, बच्चे का बच्चे को मतलब सही गलत का नॉलेज हो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं सीखने के लिए। ऑल ओवर इसको जो बोलते हैं डेवलपमेंट बोलते हैं। तो ये बच्चे का होना बहुत ज़रूरी है। और ज़रूरी नहीं है कि स्कूल में जाके ही ये हो, कुछ स्कूल में जाके होता है, कुछ घर में सीखता है, कुछ दोस्तों के साथ जाके सीखता है। तो बच्चे को फ्री रख के हम उसकी एजुकेशन कराएंगे, तो उसको हम एक बोझ नहीं बनाएंगे कि यार स्कूल का टाइम है, स्कूल बच्चों का स्कूल है इसलिए हम पहाड़ घूमने नहीं आ पाए। आजकल के पेरेंट्स का नॉर्मली ये एक बहाना भी बन चुका है कि यार बच्चों की स्कूलिंग है कैसे जाएंगे, तो हम घर नहीं आ पाएंगे वाला जो भी सीन रहता है। मैं कहती हूँ कि बच्चों को और कुछ ना भी हो, साल में एक बार आप पहाड़ लेके ज़रूर आए और लोगों के बीच बिठाए, लोगों के बीच उनकी मतलब कन्वर्सेशन कराए, बच्चों के साथ खेलने जाने दे। घर के अंदर कैद रख देते हैं बच्चों को कि यार बिगड़ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं, बच्चा बिगड़ेगा वो फ़ोन में देख के भी बिगड़ जाने वाला है। तो इसलिए बच्चों को फ्री रखना है। तो हम घूमेंगे और आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट ले, जब भी हम कहीं भी घूमेंगे तो अच्छे अच्छे कंटेंट लेके आएंगे। हम पहुंचने वाले हैं कांडा, पहुंच ही गए हैं। यहाँ मीना का ससुराल भी है, ये है यहाँ नीचे सरस्वती गायत्री कुछ स्कूल है नीचे। यहाँ थोड़ा बहुत मेरे को भी नॉलेज इसलिए है क्योंकि मैं यहाँ आई हूँ, मेरी दोस्त का घर भी यहीं है। हाय पूनम, मैं आई हूँ तेरे घर देख। सो गाइस ये है नीचे मेरी दीदी का ससुराल है, वहाँ नीचे पूरे बांज के पेड़ दिखते हैं। मुझे ये एरिया ये बहुत अच्छा लगता है इधर, पता नहीं यहाँ के लोग क्यों बाहर रहने जाते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। हाँ, और मीना का घर तो बहुत ही अच्छी जगह पे है, वहाँ पे मतलब बहुत प्यारा व्यू आता है। तो अंशु देख, मैं तेरे गांव आई हूँ और तू हल्द्वानी रहेगी। तो अंशिका का गांव है ये, बहुत प्यारा है, बहुत कम जगह मुझे पसंद आती है। तो ये इसका ससुराल भी बहुत अच्छा लगता है। ये रास्ता है यहाँ से जाने का, ये प्रॉपर नीचे को, बहुत ही प्यारी जगह है। आराम से रहो पहाड़ों में, क्या करना है बाहर को, दिल्ली बॉम्बे या जो भी हल्द्वानी, बहुत प्यारी जगह है। वहाँ पे पानी की टंकी है, नीचे भी पानी बहता है पूरा पानी। और बांज के पेड़ जहाँ है वो तो ठंडा एरिया होना ही होना है। चीड़ के पेड़ों के साथ में बांज के पेड़ है, बहुत ठंडा एरिया है। चलो सो गाइस हम रुके हैं यहाँ पर मनकोट पे, एक दूसरे से छोटे से ढाबे में रुके हैं। यहाँ पर हम आलू और चाय ऑर्डर किया है, बहुत अच्छी चाय बनी है। पहले तो मैं भूल गई थी वीडियो बनाना, लेकिन जैसी चाय वगैरह पिया और आलू का टेस्ट अच्छा लगा। आलू में बहुत तीखा है लेकिन मेरे लिए तो अच्छा है, मैं तो बहुत तीखा खाती हूँ। और चाय भी बहुत अच्छी बनी है, कड़क चाय बिल्कुल। और आदि कुमू को दूध पिला रहा है, तो इसकी चाय तब तक ठंडी हो जाएगी। और एक और प्लेट हमने ऑर्डर कर लिया है यहाँ पे। तो यहाँ पहाड़ों में एक मतलब एक चीज़ ये रहता है ना कि जितनी छोटी चीज़ें मतलब छोटे छोटे ढाबे बने रहते हैं उनमें टेस्ट इतना अच्छा रहता है। मतलब टेस्ट के मामले में मैं हिमाचल गई थी, मुझे बिल्कुल भी कहीं भी खाना सही नहीं मिला। बड़ी मुश्किल से बीर बिलिंग में हम गए थे, तो बीर बिलिंग में बड़ी मुश्किल से एक कढ़ी चावल मिली थी मुझे, सबसे अच्छा था। बाकी जो टूरिस्ट लोग आते हैं उनको ग्रेवी वाला चाहिए, पनीर वगैरह ये मिल जाता है, लेकिन पहाड़ों में जो स्वाद है ना वो कहीं मुझे कहीं नहीं मिला है। और मुझे क्या किसी को भी मतलब पहाड़ों का स्वाद जिसको लगा होगा ना एक बार, हमारी एक क्रिश्चियन फ्रेंड है, वो हमेशा बोलती है कि तुम्हारे यहाँ का जो पहाड़ों में एक आलू के गुटके हो गए, रायता हो गया और एक जो भुटुआ मिलता है बहुत टेस्टी होता है। सो गाइस हो गया हमारा चाय पानी आलू वगैरह सब कुछ खा के हम घर को निकल रहे हैं।
एक मिनट,
देखो वेदर कितना प्यारा मौसम है, अरे वाह, इतना एक क्लिक तो बनता है, यहाँ से एक फ़ोटो ले लेती हूँ। तो एक फ़ोटो ले ली है।
कहीं पे रुकेंगे।
तो हम लोगों ने चाय वगैरह पी ली। इतना प्यारा मौसम होगा, आसमान पूरे बादलों से घिर गया है। और हम अभी जायका रेस्टोरेंट में नहीं रुके क्योंकि हमको हर जगह का टेस्ट लेना है। जायका का बहुत बार लिया हुआ है तो हम पीछे रुके थे। ये हिमालयन दर्शन है, इससे अच्छा जायका, ये हिमालयन दर्शन है, जायका ये आने वाला है, तो कभी हिमालय दर्शन का भी हम टेस्ट ले लेंगे और उससे आगे वाला जो नीचे है उसका भी ले लेंगे। यहाँ पर एक मछली भात करके बहुत फेमस था, मैंने पूछा अभी उनसे बागनाथ रेस्टोरेंट वालों से, तो उन्होंने बोला कि क्या कहते हैं ये जायका रेस्टोरेंट है, अभी बंद क्यों हो गया है? अच्छा बंद हो गया। ये devbhumi होम स्टे करके एक यहाँ पे है, बहुत सारे यहाँ पे अच्छे से रेस्टोरेंट बने हैं। स्वाद की तो मैंने अभी बोली दिया आपसे, उसके टेस्ट में कोई वो नहीं है। हाँ ये रहता है कि थोड़ा से जैसे जो बाहर के प्लेन से लोग आते हैं तो वो लोग क्या कहते हैं तीखा बहुत कम खाते हैं, तो उनको शायद टेस्ट तो अच्छा लगेगा लेकिन तीखे की वजह से हो जाता है। लेकिन बाकी लोकल जितने भी हैं और तीखा जितना भी जो लोग तीखा खाते हैं उनके लिए बहुत बेस्ट यहाँ पर टेस्ट मिलेगा। तो हमने दूसरी जगह का टेस्ट लिया और पहली बार मैंने कहीं पर 2 बार चाय ऑर्डर किया है। मैं वैसे चाय कम पीती हूँ, लेकिन वो चाय इतनी अच्छी लगी थी कि दोबारा ऑर्डर किया। फिर बाकी कभी कभी ऐसे घूमने भी निकल जाना चाहिए। अभी ऊपर वहाँ से मैं आपको पूरा bageshwar का व्यू भी दिखाऊंगी। एक ऊपर से जो bageshwar का बहुत प्यारा व्यू आता है, रात के टाइम पे तो बहुत ही अच्छा आता है क्योंकि नीचे लाइटनिंग होती है, पूरी लाइट वगैरह दिखती है। और एक बार हम यहाँ पे, मैं अपनी फ्रेंड के साथ शादी के बाद जब मैं इधर काला महीना मनाने के लिए आई थी, तो मानने के लिए आई थी, मनाने नहीं मानने के लिए आई थी, तो काला उसमें मैं यहाँ पे किसी जंगल पे हमने पिकनिक मनाया था। तब मेरे पास स्कूटी थी तो मैं स्कूटी से आई थी। हम 4 फ्रेंड आए थे। तो पिकनिक स्पॉट के लिए तो पूरा जंगल है, आप कहीं भी पिकनिक अपना मना लो।
और पहाड़ों में ना सेफ भी है, पहाड़ बहुत सेफ भी है। जैसे कि आपको कहीं और मतलब uttarakhand के अलावा मुझे हिमाचल का तो ज़्यादा पता नहीं, हिमाचल में भी रश रहता है दिल्ली और हरियाणा के लोगों को और चंडीगढ़ से, तो वहाँ पे भी सेफ़ नहीं है, मुझे वहाँ भी सेफ़ नहीं लगा इतना।
नहीं हिमाचल में हाँ,
लेकिन आप uttarakhand देखोगे, आप इवन नैनीताल अगर आते हैं, नैनीताल आप तो आते रहते हो, मतलब बहुत लोग आते हैं नैनीताल, तो बहुत लोगों को पता है, तो नैनीताल बहुत सेफ़ है। इवन 12-1 बजे तक भी कोई टेंशन नहीं, आप फैमिली वाले हो, कपल में हो, कुछ आपको बिल्कुल हेल्पिंग पर्सन मिलेंगे। पहाड़ी तो वैसे भी हेल्पिंग बहुत होते हैं।
लेकिन कभी कभार हो जाता है, कुछ लोग ऐसे ही बोलते हैं ना कि एक एक मछली पूरे तालाब को गंदा करती वाला। यहाँ पे देहरादून में कोई ऐसे ही हादसा होता है, कपल घूमने के लिए आए थे हरियाणा या कहीं से, तो उनके साथ थोड़ा बहुत हो गया था और लोग, हाँ बेरोजगारी, हाँ मतलब जो भी है, मतलब होता ही है कि एक मछली पूरे तालाब को गंदा करती वाला, तो वो सीन रहता है।
अरे वो बेरोजगारी की वजह से मारा तो नहीं यार एटलीस्ट।
नहीं तो सेफ्टी के पर्पज से बहुत बढ़िया है घूमने के लिए। ये बुआ का वो पूरा ढक दिया कुमू ने, और अपना भी पूरा ढके हुए है। कुमू तो बुआ नानी के साथ क्या कर रहा है इधर है?
सब चले कपड़ा
है? <laughs>
थू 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 थू।
तो आज हमारे साथ बुआ की भी एक छोटी सी ट्रिप हो गई है। हमेशा घर में वैसे बुआ चलते रहती है, वो तो वैसे भी घर में बैठना पसंद नहीं करती है। आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी होंगी नामकरण के टाइम के, उस टाइम पे बुआ की आपकी मतलब तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी वहाँ दिल्ली में रह के, लेकिन घर आके वो फिर से सही हो गई है, बिल्कुल यंग दिख रही, बिल्कुल जवान हो गई है देखो।
वैसे भी यार यहाँ के लोग दिल्ली में रहना कैसे पसंद करेंगे यार,
और इसके मुंह में रस आ गया और क्या कहते हैं इसका ग्लो आ गया फिर से पहाड़ों में आके।
दांत नहीं है,
और दिल्ली में इतना इरिटेट हो गई थी, इतनी चिड़चिड़ी हो गई थी दिल्ली में रह के, क्योंकि ये होता है कि वो चलने की आदत की है और सुबह चले जाती है एक बार राउंड, पहले पूरा गांव घूम के आ जाती है, दूध दूध जो भी लाना होता है वो लाती है, फिर एक बार शाम को जाती है।
रात नहीं है फिर भी।
इस चक्कर में बुआ की पूरी एज होगी अभी। बुआ कितनी एज होगी तेरी?
भैया ना यार 60-70 ही है ना।
मतलब बुआ हो गई कि 72-73 के अबव होगी, मतलब 70 के अबव मान लो, मतलब कम तो नहीं है, ज़्यादा ही है। फिर भी बुआ अभी भी मतलब, और बुआ को मेन सांस की प्रॉब्लम भी है, उसके बाद भी वो चलते रहती ना, इस वजह से उसकी बॉडी मतलब ठीक है, और वो बैठना पसंद नहीं करती।
देखिए कि पापा को 50 का देंगे 60 का देंगे कि पापा को 60।
लेकिन आज हम उसको एक घुमाने के लिए लाए हैं छोटे से ट्रिप में। घर में अकेले क्या करती है वैसे भी, वैसे घर में रहती नहीं है, और इधर गाँव वाँव में इधर उधर चले जाती है। ठीक है, बढ़िया है, ये जितना चलोगे उतना अपने लिए अच्छा है। अभी इवनिंग के टाइम है, इवनिंग के टाइम पे आपको यहाँ से अल्मोड़ा 84 किलोमीटर दिखा रहा है, Bageshwar 9 किलोमीटर। इवनिंग के टाइम पे यहाँ को आपको काफ़ी लोग मिलेंगे। ये प्यारा सा सनसेट का व्यू आ रहा है यहाँ पे, बहुत ही प्यारा सनसेट का व्यू। और यहाँ पर हम मेन रुके हैं आप सभी को दिखाने के लिए bageshwar का प्यारा सा व्यू। ये उधर से पूरा bageshwar स्टार्ट हो जाता है पूरा उधर तक, लेकिन यहाँ पर से डाउन ये घाटी में bageshwar है नीचे दबा हुआ, तभी यहाँ गर्मी भी ज़्यादा होती है, क्योंकि घाटी वाले एरिया में ये होता है ना कि ऊंचाई का ये पूरे पहाड़ जो होते हैं, यहाँ से जो गर्मी होती है वो बाहर नहीं जा पाती है, और जो बाहर से ठंडी होती है वो अंदर नहीं आ पाती, सब ऊपर ऊपर ही रहता है। तो नीचे घाटी में गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है, जब बारिश ही हो जाती है तभी थोड़ा राहत मिलती है।
ये देखिए अब bageshwar में भी ना हल्द्वानी की तरह पूरे मकान की कमी नहीं है, पूरे घर ही घर बने हैं पूरे। जितने भी दानपुर एरिया के या ऊपर साइड के लोग हैं वो सब इधर बस गए हैं, जहाँ मतलब स्कूल और मेडिकल की फैसिलिटी नहीं है, तो सब लोग इधर bageshwar में बस गए हैं। ज़मीन खरीद के अपने घर बना लिए, तो कुछ रेंट में रह रहा, मतलब 80% जो पॉपुलेशन है यहाँ रेंट पे रह रही होगी, और कुछ जो यहीं के लोग हैं उन्होंने अपने घर बनवाए हैं पूरा। यहाँ देखो, यहाँ पे आपको ये जगह नहीं दिख रही है, घर ही घर है। तो गाइज़ हमने आज का जो ब्लॉग बनाया था उसमें आपको सब कुछ दिखा दिया है। हम मिलते हैं आपको हमारी नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए tata and bye bye and love you all. एक लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए। Bye bye.